फरार चल रहे कांग्रेस के बड़े नेता P Chidambaram को उसके वकीलों की फौज भी अग्रिम जमानत नहीं दिला पाई। Supreme Court ने इस पर सुनवाई करने से यह कहकर मना कर दिया कि बिना लिस्टिंग के सुनवाई नहीं की जा सकती, इसलिए इंतजार करना होगा। मतलब कि चिदम्बरम की फरारी चलती रहेगी। हालांकि चिदम्बरम के वकील और कांग्रेस के नेता Kapil Sibbal ने अदालत को कहा कि उनका मुवक्किल न तो कहीं छुपा है और न ही देश से भागने के चक्कर में है। Supreme Court की जस्टिस एन वी समना वाली एकल पीठ ने साफ कहा कि इस केस में लिस्टिंग का फैसला चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ही करेंगे। इसके पहले कोर्ट ने चिदम्बरम की याचिका को दोषपूर्ण बताया था और कहा कि जब तक इसकी कमियों को दूर नहीं किया जाता तब तक इसे लिस्टिंग के लिए नहीं भेजा जा सकता। चिदम्बरम की अग्रिम जमानत की याचिका Supreme Court में दाखिल होने के बाद सी बी आई और ई डी ने भी अपनी तरफ से कैविएट दाखिल किया। उसे सुने बिना जमानत पर कोई फैसला नहीं किया जाए, इसमें शामिल है। सी बी आई और ई डी की टीम भी P Chidambaram की खोज और उनके घर के कई चक्कर काट चुकी है। अगर वे छुपे हुए नहीं हैं, जैसा कि उनके वकील Kapil Sibbal का कहना है, तो उन्हें सबके सामने आ जाना चाहिए। लेकिन सब जानते हैं कि P Chidambaram तब तक बाहर नहीं निकलेंगे जब तक Supreme Court में उनके मामले की सुनवाई पूरी न हो जाए। Bureau report, news of India.